आपके सामने एक परसनल माटर को शेयर करना चाहती हूँ मेरे 100% डालने के बावजूद भी मैं खुश नहीं हूँ मेरे घरवाले मुझसे खुश नहीं है और मैं अपने आपको एक खुशनुमा जिनकी जीने से रोक रही हूँ तो वो एक मूल मंत्र को आप पकट पाएंगे जिससे आप सदेव, खुश और हैपी रह सकते हैं और आपका ये 100% दूसरी तरफ से भी 100% अपने आप लेकर आएगा तो आप सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेर करेंगे और हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि हम ऐसी बहुत सी वीडियो लेकर आप लोगों के सामने आते रहें तो चलिए मैं आपको बता रही थी कि आपके 100% करने के बावजूद भी क्या लोग आपको पसंद नहीं कर रहे हैं, क्या आप खुश नहीं रह पा रही हैं 100% करने के बाद, तो एक चीज को समझने की कोशिश करें सो जी आप कोई जॉब करती हैं या कहीं बाहर के आई हैं और आते ही आपको अपना घर सारा अस्त दस्त दिखता है, तो क्या आप क्या करती हैं, क्या आप ऐसे सारा बैक तांग के अपनी सारी एंजाइटी, अपनी सारी ठकावट के साथ घर को क्लीन करने में लग जाती हैं और clean करने के साथ साथ आप बहुत साली चीज़े बोलती रहती है negative की मेरे हस्बेन ने ये चीज़ यहां रखी है इनको कितनी बार बोला है ये सही जगा पी नहीं रखते है अपनी mother-in-law ये घर के बाकी लोगों को एक एक करके चुन-चुन के negative बोलती है क्योंकि आप खुद भी तकी हुई आई है और आते ही इतना सारा burden, इतना सारा काम भर इतना फैला पड़ा है कि आप खुद relax होने की बजाए सारा समय सिरफ आपस से clean करने में लगी हुई है और फिर जब आप वो clean करके हटती है तो शायद आपको kitchen याद आती है kitchen में भी सारा फैला पड़ा है और धीरे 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 आप अपने आपको negativity से भरती जाती है भरती जाती है ये ऐसा समय है कि आप अपना 100% भी दे रही है लेकिन फिर end में क्या होता है कि आप तनाप से जाधा ग्रसित है अप क्या होता है कि जब आप evening में आपके husband आये तो उन्होंने बोला कि तुम ये नहीं करती हो ऐसे नहीं करती हो तो आप क्या अप अपना meter शुरू हो गया आपने बोलना शुरू किया कि मैं सारी दिन लगी रहती हूँ चकरी की तरह घूमती रहती हूँ सारा दिन काम करती हूँ फिर भी आप satisfy नहीं हो और ऐसे में अगर आपको answer back में ये मिले कि तो अगर आपने ये किया तो आपने अपने लिए किया है तब आप और जादा negativity में गुशती है तो आपको क्या करना है? अपने आपको improve करना है आपको क्या करना है? अपनी negativity को दर किनार करना है आपको क्या करना है? अपनी personal और professional life में एक boundary create करनी है जैसे ही आपको एक boundary create कर लेंगी तो आपको समझ में आने लगेगा कि आपको क्या करना है जैसे ही आप अपने काम से आए, बाहर से आए, तो घर चाहे कितना भी फैला पड़ा हूँ, कोशिश करें, खुद को थोड़ा सा आराम दें, थोड़ा सा रिलाक्स करें, अगर आप 100% एफिस दिये जा रही है, दिये जा रही है, और दूसरी तरफ उसकी इतनी जरूरत नहीं भी है, वो भी चाहते हैं, कि आप अपने आपको वेल रखें, तो प्लीज अपने आपको इतनी थकान और इतनी ओवर बर्ड़निंग से बचाएं, घर आएं, रिलाक्स करें, कपड़े चेंज करें, चाहे लें, सिप लें, म्यूजिक इंजॉई करें, और उसके बाद दिख सारी वली आइटम्स को नहीं गिनवाएंगी, कि मैं सारा दिन काम करती रहती हूँ, जब आप अपनी खुद की जिनकी जियेंगी, तो आपको किसी से कंप्लेंड नहीं होगा, सिरफ और सिरफ ग्राटिट्यूड रहेगा, तो अगर आप 100 पसंद देंगी, तो आप दूसरा इस वीडियो को लाइक करना है, शेर करना है, मुझे पता है आपको ये वीडियो पसंद आई है, और हमारे चानल को सब्सक्राइब करते रहना है, हम ऐसी बहुत सारी health related, mental health related वीडियो आप सबके सामने लेकर आते रहेंगे, लेकिन अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो ये वीडियो आप तक लेट पहुँचेगी, तो इस चानल को सब्सक्राइब करें, हमें like करते रहें, share करते रहें, और अगर आप personally मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं, आपके मन में कुछ doubts हैं, कोई problem का solution लेना चाहते हैं, तो आप मुझसे personally भी contact कर सकते हैं, मेरी सारी details नीचे description box में दी गई है, सारी share कर रखी हैं, आप मुझसे facebook पे, messenger पे, twitter पे, मेरे article, मेरी appointment बुक कर सकते हैं, हर चीज़ से आप मुझे connect वह सकते हैं, और हमारे channel को please अपना support जादा से जादा दें